ब्रह्मांड में मौजूद galaxies की सटीक संख्या को बता पाना अभी तक संभव नहीं हो सका है। एक अनुमान के मुताबिक galaxies की संख्या बिलियन ट्रिलियन से भी ज्यादा है। galaxy मुख्यतः तीन प्रकार की इलिप्टिकल, स्पाइरल और इरेगुलर होती हैं। इनके कुछ सब कैटेगरीज भी होती हैं, जैसे barred spiral galaxy और पिटव्हील galaxy. किसी galaxy में बिलियन ट्रिलियन तारे हो सकते हैं और इन galaxies के भार के बारे में हम सोच भी नहीं सकते। उदाहरण के लिए सेग टू galaxy का मास सन के मास से पाँच सौ पचास हजार से भी ज्यादा है। वहीं super giant elliptical galaxy I C one one zero one पूरी मिल्की वे से सत्रह सौ गुना ज्यादा भारी है, क्योंकि इसके अंदर सौ ट्रिलियन से भी ज्यादा तारे मौजूद हैं। नेक्स्ट, सबसे पहले बात करते हैं हमारी खुद की galaxy मिल्की वे की, जहां पर लगभग हर साल दस तारों का जन्म होता है। लेकिन वहीं ब्रह्मांड में बेबी बूम नामक एक ऐसी galaxy है जहां पर हर साल चार हजार तारों का जन्म होता है। मतलब कि अगर हमारी मिल्की वे galaxy रसिया है तो baby boom galaxy हमारा भारत है। नेक्स्ट, तो हमारी पृथ्वी से चार सौ पचास मिलियन लाइट ईयर दूर ब्रह्मांड में एक ऐसी भी galaxy मौजूद है जिसकी खुद की पूंछ है। इस galaxy का नाम टैडपोल है, जिसकी पूंछ की लंबाई दो लाख अस्सी हजार लाइट ईयर दूर तक फैली हुई है। मतलब कि galaxy के पूंछ के छोर से दूसरे छोर तक पहुंचने में ही लाइट को भी दो लाख अस्सी हजार साल का समय लग जाएगा। नेक्स्ट, अब इस galaxy को देखिए जिसे साल उन्नीस सौ तिरानवे में हबल स्पेस टेलीस्कोप ने कैप्चर किया था। यह बिल्कुल किसी गाड़ी के पहिए की तरह दिखाई देती है, जिसकी वजह से इसे कार्टव्हील galaxy कहते हैं। इस तरह की galaxies तभी बनती हैं जब दो बड़ी galaxies आपस में टकराती हैं। पर अगर आप भी ऐसे ही वीडियो बनाना चाहते हैं लेकिन स्क्रिप्ट लिखने में आपको परेशानी होती है तो आप comment के लिंक को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट, आखिर मिल्की वे galaxy की आकृति स्पाइरल क्यों है और वो घूमती कैसे है? तो nasa के एम्स research सेंटर ने बताया कि मिल्की वे galaxy की स्पाइरल शेप की वजह मैग्नेटिक फील्ड है, जो स्पाइरल आर्म्स के कारण चौबीस हजार लाइट ईयर दूर तक अलाइंड होती है और किसी स्टार के निर्माण होने पर स्टार मैग्नेटिक फील्ड से अलाइंड होकर ग्रेविटेशनल फोर्स को जन्म देता है, जिससे galaxy स्पाइरल शेप की हो जाती है। और कुछ ऐसे ही हमारे सन का भी निर्माण मिल्की वे के सेंटर से पच्चीस हजार लाइट ईयर दूर हुआ, जो घड़ी की सुई की दिशा में मिल्की वे का चक्कर लगाता है। साइंटिस्ट बताते हैं कि रोटेशन की पहली वजह स्टार और डस्ट क्लाउड से बने स्पाइरल आर्म द्वारा लगने वाला ग्रेविटेशनल पुल है, जिससे galaxy रोटेट करता है। वहीं दूसरी वजह आसपास के galaxy का ग्रेविटेशनल पुल है, जिसकी वजह से रोटेशन होता है।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो।